हिंदुस्तान के असली सुपर हीरो की तलाश में टीवी का पहला reality show. नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल, स्वागत है आपका हमारे चैनल Bollywood Dome पर। Netflix, Sony Liv, Amazon Prime Video, Disney plus Hotstar और जी फाइव जैसे ओटीटी प्लेटफॉर्म के बढ़ते क्रेज के बीच में टेलीविजन की अहमियत बनाए रखने के लिए नित नए प्रयोग किए जा रहे हैं। इसमें reality show के जरिए दर्शकों को आकर्षित करने की कोशिश की जा रही है। इसी कड़ी में business reality show Shark Tank India की शुरुआत सोनी टीवी पर की गई, जिसे काफी पसंद किया गया। इतना ही नहीं, एकता कपूर ने भी एक नया शो लॉकअप शुरू कर दिया है। इसकी होस्ट कंगना रनौत है। उससे पहले बिग बॉस, फियर फैक्टर, खतरों के खिलाड़ी, Indian Idol, India Got Talent और सुपर डांसर जैसे शो बहुत पॉपुलर हुए थे। reality show की इस फे, इस फहरिस्त में अब एक और नया शो शुरू होने जा रहा है, जिसका नाम india's ultimate warrior है। डिस्कवरी चैनल पर प्रसारित होने वाले इस शो के जरिए हिंदुस्तान के असली सुपर हीरो की तलाश की जा रही है। Reality show India's unlimited warrior की सबसे बड़ी खास बात यह है कि इसे बॉलीवुड एक्टर और डेजो मास्टर विद्युत जामवाल होस्ट कर रहे हैं। इतना ही नहीं, उनके साथ में मार्शल आर्ट के चार महारथी हैं जो शो में हिस्सा ले रहे हैं, सोलह कंटेस्टेंट को ट्रेनिंग दे रहे हैं। शिफू कनिष्क, शॉन कोबर, किलर डी गुएन और माइकर हॉक जैसे मार्शल आर्टिस्ट को चार चार लोगों की टीम दी गई है, जिनके वो मेंटर भी है। इन कंटेस्टेंट में पांच तरह की क्वालिटी देखी जा रही है: फोकस, नियंत्रण, दृढ़ निश्चय, संतुलन और अनुशासन। शो में हर टास्क के दौरान सभी कंटेस्टेंट को अपनी ये पांच क्वालिटी का जलवा दिखाना है। जो नहीं दिखा पाएगा वो शो से बाहर जाएगा, जो दिखाएगा वो शो में बना रहेगा। उसके शो में जीतने के चांसेस ज्यादा है। यहाँ सब कुछ शो के होस्ट विद्युत जामवाल की देखरेख में किया जा रहा है। इस तरह एक्टर हिंदुस्तान के पहले सुपर हीरो का चयन करने वाले हैं। इस reality show में हिस्सा लेने वाले कंटेस्टेंट की जहां तक बात की जाए तो कुल सोलह लोगों में रोहित चौधरी, दीपक माली, हमीला मोमिन, पूजा यादव, मुंतजिर अहमद, दीपक राव, दीपक शर्मा, दिनेश सेठी, लेख जोम्बिलकर, पर्ल मेंटोर, संदीप चौहान, अभिषेक मिश्रा, रौनक गुलिया, सुचिका ता-, तारियाल, प्रकांड डंडोना और योगेश छत्री जैसे नाम शामिल है। सभी कंटेस्टेंट की प्रोफाइल देखने के बाद ये बात तो साफ हो जाती है कि शो मजेदार होने वाला है, क्योंकि इन सभी को iron palm, murder ball, false finish और मिलिट्री ट्रेनिंग जैसे टास्क से होकर गुजरना होगा, जो शो को दिलचस्प बना देंगे। इस शो की सबसे खास बात यह है कि इसमें महिला और पुरुष को बराबर माना गया है। उनको एक जैसी टास्क में समान धैर्य और तीव्रता के साथ में एक दूसरे के सामने खड़ा किया जाएगा। यहाँ तक कि प्रैक्टिस सेशन में जो बातें सामने आई हैं उससे पता चलता है कि सभी कंटेस्टेंट अपने साहस, समर्पण और निस्वार्थ व्यवहार से अपने मेंटर को प्रभावित कर रहे हैं। वे जरूरत पड़ने पर अपनी भावनाओं और कमजोरियों का प्रदर्शन करने से भी नहीं डरते हैं। जैसा कि विद्युत जामवाल कहते हैं कि योद्धा, योद्धा रो सकते हैं, यानी कि साहसी होने के मतलब ये नहीं है कि भावनाओं का प्रदर्शन नहीं किया जा सकता है। जहां तक शो के तकनीकी पक्ष की बात है तो इसे हाईटेक बनाने के सभी प्रयास किए जा रहे हैं। मैगी का कैमरा वर्क इसकी सिनेमेटोग्राफी को आकर्षक बनाता है।
इसकी पटकथा अंशुमली झा और मीत शाह ने लिखी है, जिन्होंने हर चीज का बहुत बारीकी से ध्यान रखा है। Indian unlimited warrior OTT platform Discovery Plus पर स्ट्रीम होना शुरू हो गया है, लेकिन 14 मार्च से इसे डिस्कवरी चैनल पर प्रसारित किया जाएगा। इसे लेकर होस्ट vidyutjamwal बहुत ज़्यादा उत्साहित नजर आ रहे हैं। इसे लेकर कमांडो एक्टर का कहना है कि हम भारत के नए योद्धा की तलाश करने आ रहे हैं। यहाँ एक ऐसा सफर है जिसमें हम ढूंढ रहे हैं शारीरिक और मानसिक ताकत का असली संतुलन। वक्त आ गया है कि reality show को रियल बनाया जाए। मुझे परम योद्धा की तलाश करने का जिम्मा दिया गया है। बताते चले कि रोहित शेट्टी का reality show खतरों के खिलाड़ी का कॉन्सेप्ट भी कुछ इसी तरह का है। उसमें भी कंटेस्टेंट से इसी तरह के टास्क कराए जाते हैं, जिसे देखकर के दर्शक डर जाते हैं। डर के आगे जीत है जैसे सिद्धांत पर आधारित यह शो काफी पॉपुलर हुआ है। रोहित शेट्टी से पहले इसे अक्षय कुमार और प्रियंका चोपड़ा ने भी होस्ट किया है। तो दोस्तों, आपकी जो भी हो रहा है india's ultimate warrior को लेकर कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला हुआ है। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और इसी तरह की खबरों के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ।